बिग बॉस के फिनाले में अब तक की सबसे बड़ी कॉंट्रोवर्सी हो सकती है आपको बता दूं कि बिग बॉस के निर्माताओं ने सल्मान खान को इग्नोर करते हुए स्वामी ओम और प्रियंका जग्डा को बुलावा भेज दिया है जिसमें ये कन्फरम हो चुका है कि स्वामी ओम बिग बॉस के फिनाले का पार्ट बनने जा रहे हैं ऐसे मिए जब सल्मान खान ने खास तोर पर बिग बॉस के निर्माताओं को कहा था कि वो स्वामी ओम का मुझ भी नहीं देखना पसंद करेंगे और स्वामी ओम ने भी सल्मान खान को तोडने फोडने के आरोप लगा दिये थे यहां तक कि उन्होंने सल्मान खान को IS-IS का एजिंट बताया था इतना ही नहीं उन्होंने सल्मान खान पर गंभीर आरोप लगाते हुए ये तक कह डाला कि सल्मान खान को AIDS है और उनकी शादी हो चुकी है जिसके साथ साथ उसकी एक बेटी भी है ऐसे बड़े बड़े और घटिया आरोप लगाने के बाद बिग बॉस के निर्माताओं ने स्वामी ओम को सल्मान खान को दरकिनार करते हुए फिर से शौमे बुला लिया है अब खबरें यारी हैं कि सल्मान खान हो सकता है कि बिग बॉस के ग्रेंट फिनाले को ही बॉयकाट कर दे अगर ऐसा हुआ तो बिग बॉस की हिस्टरी में पहली बार इतना बड़ा कदम उठेगा और सल्मान खान शायद ही फिर कभी बिग बॉस करें क्या ये सच होगा कि सल्मान खान का ये आखरी सीजन है और इसके बाद सल्मान खान बिग बॉस नहीं करेंगे खबरों की माने तो ऐसा ही कुछ लग रहा है फिल्मी बीट में फिल हाल इतना ही